So guys welcome back and finally तुम्हारा भाई आ चुका है DUNKI के रिव्यू के साथ। DUNKI का वो रिव्यू मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ जो शायद आपको जल्दी कोई बोला नहीं होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल एक और चीज़ आपको बता दूं, मैं इतना लेट रिव्यू कर रहा हूँ क्योंकि भाई साहब यहाँ पे मेरे पास एक रीज़न है। कई लोग ऐसा बोलेंगे कि भाई तू जानबूझ के हेट फैला रहा है वगैरह फलाना ढिमकाना, पहले तू मूवी जा करके देख, तूने कोई और मूवी देख ली, तू बिक गया है वगैरह वगैरह। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, आपकी इन्हीं चीज़ों की वजह से मैं थोड़ा सा वेट किया। मैं बोला कि चलो ठीक है, मे भी हो सकता है मैंने जो देखा है, मैंने जो फील किया है वो बराबर, मैंने शायद से मेरी एक माइंडसेट थी, मैं नेगेटिविटी ढूंढना चाहता, इसलिए मैं नेगेटिविटी ढूंढा, तो मैं थोड़ा सा थोड़ा सा वेट किया और मैंने कहा कि कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत पब्लिक के रिएक्शंस लिए जाए, पब्लिक क्या सोचती है इस चीज़ के ऊपर, उनकी बातें सुनो जाए। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि कहीं ना कहीं मुझे ऐसे अंदर से ऐसे फीलिंग आ रहा है कि भाई मतलब ये आजकल की ऑडियंस को क्या हो गया है, मतलब सीरियसली आजकल की ऑडियंस को क्या हो गया है, एक हूबहू वही सोच रही है जो हम सोच रहे हैं। भाई साहब यहाँ पे राजकुमार हिरानी, भाई आप जब ये नाम सुनते हैं ना तो आपके दिमाग में बड़ी से बड़ी ऐसी मूवीज आती हैं। भाई पिछले 20 साल का इनका रिकॉर्ड है, इस बंदे ने एक भी मूवी से आपको डिसअपॉइंट नहीं किया होगा। इनकी हर अगली फिल्म अपनी पिछली फिल्म से एक नंबर अप रही है। एंड भाई साहब यहाँ पे यार जब आप DUNKI देखते हैं तो आपको डाउट आता है कि क्या इस मूवी को वाकई में राजकुमार हिरानी के अपने फुल पैशन के साथ बनाया, जिस पैशन के साथ उन्होंने संजू बनाया, पीके बनाया, थ्री इडियट बनाया, लगे रहो मुन्ना भाई, मुन्ना भाई एमबीबीएस, भाई साहब ऐसी एक से बढ़कर एक ऐसी मूवी जिसको आप जब भी टीवी के ऊपर देखो आप बस देखते जाते हो, लेकिन आप डाउट करते हो। भाई साहब यहाँ पे जब आप देखते हो DUNKI, जिस तरह से शुरुआत हुआ है, जिस तरह से ख़त्म हुआ है, आप ऐसा सोचते हो कि क्या यहाँ पे राजकुमार हिरानी को फोर्स किया गया है यहाँ पे DUNKI बनाने के लिए? क्या यहाँ पे जो स्क्रिप्ट है वाकई में राजकुमार हिरानी की स्क्रिप्ट है, या फिर भाई साहब यहाँ पे हमारे शाहरुख सर ने उनको ज़बरदस्ती चिपका। अच्छी भली एक्शन मूवीज लोग देख रहे थे, पसंद कर रहे थे, अचानक से भाई पूरा का पूरा माहौल बदल दिया कुछ अलग लाने के चक्कर में। और यहाँ पर मतलब खुद की तो वाट लगाई लगाई भाई साहब, यहाँ पे राजकुमार हिरानी के 20 साल के करियर को उनका जो रिकॉर्ड है उसको भी भाई साहब यहाँ पे सवाल के कटघरे में खड़ा कर दिया। लोगों ने जो फील किया भाई DUNKI देख करके, मैं आपको फर्स्ट ऑफ ऑल एक चीज़ बता दूं कि जिस बंदे ने इस मूवी को देखा होगा, अगर आप किसी के फैन नहीं हो, मतलब अगर आप शाहरुख के फैन नहीं हो, सलमान के फैन नहीं हो, अक्षय कुमार के फैन नहीं हो, किसी भी एक्टर के फैन नहीं हो, आप बस मूवी लवर हो, आप बस सारे एक्टर्स की मूवीज़ देखते हो, तो भाई साहब यहाँ पे आपको ये मूवी ना रत्ती भर भी पसंद नहीं आएगी। आपको मतलब ऐसी फीलिंग आएगी कि मैं इस मूवी को क्यों देख रहा हूँ यार, भले मैं डेढ़ सौ की टिकट लिया हूँ, दो सौ के लिया हूँ, ढाई सौ के लिया हूँ, तीन सौ के लिया हूँ, पाँच सौ की, जितने के भी आपने whatever the amount, but जितने भी आपने पैसे खर्चे किए हैं, मैंने क्यों खर्चे किए यार? ये ये शाहरुख खान की मूवी है भाई, राजकुमार हिरानी की मूवी है। आपको ऐसे फीलिंग आता है कि भाई इस तरह की मूवीज़ को तो हमारे नए नए एक्टर्स को करना चाहिए यार, लेकिन अगर आप फैन हो तो आपको ऐसा लगे कि भाई मतलब भगवान के सबसे बड़ा कोई करिश्मा निकल करके आया जो मैं इस मूवी को देख रहा हूँ। एंड आज जब मैं पब्लिक रिएक्शंस ले रहा था, आप लोग में से कई लोग ने अगर मेरे चैनल के ऊपर रिव्यूज़ देखे होंगे तो भाई वहाँ पे पब्लिक के रिएक्शंस में ऐसा सीन था कि देखो फैंस के रिएक्शंस मैंने लिए नहीं, क्योंकि मुझे तो फैंस तो भाई तारीफ करेंगे, बट जो नॉर्मल ऑडियंस थी हर किसी का बस ये बोलना था कि यार क्या मैं ओके ओके मूवी देखने, मतलब उम्मीद आप करते हैं कि बहुत बेटर बहुत ज़बरदस्त मूवीज़ मिलेंगी जब आप एस आर के और राजकुमार हिरानी का नाम सुनते हैं, बट क्या मैं ये मूवी देखने गया था? क्या इसी मूवी के लिए इतनी सारी हाइप, इतने सारे बस बनाए जा रहे? और एक और चीज़, PVR INOX guys, PVR INOX ने यहाँ पे मिल करके ये डिसाइड किया था कि हम सारे के सारे अपने SHOWS DUNKI को दे देंगे, लेकिन भाई साहब यहाँ पे एक दिन बीता नहीं गाइस, पहला दिन खत्म नहीं हुआ कि भाई साहब यहाँ पे वो लोग अपने पीछे फॉर्म में आ चुके हैं। भाई साहब यहाँ पे वो लोग अब सलार को SHOWS देने शुरुआत कर चुके हैं और लगातार SHOWS देते जा रहे हैं, लगातार SHOWS देते जा रहे हैं। इससे आप खुद समझ सकते हैं कि यहाँ पर कहीं ना कहीं लोगों ने मतलब भाई रिजेक्ट कर दिया, यहाँ पर पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया। लोग तैयार नहीं थे इस तरह की मूवी के लिए जिस तरह की मूवी उनको मिल चुका है। ये भी हो सकता है फ्यूचर में आगे चल करके लोग पसंद करें, बट फिलहाल के समय भाई ये ऑडियंस के सर के ऊपर से गई है ना ढंग के इमोशंस। और ऑडियंस क्या भाई, मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ। फर्स्ट हाफ के अंदर आपको ज़बरदस्ती ऐसा लगता है कि आपको हंसाने की कोशिश की, ज़बरदस्ती आपको ऐसे फीलिंग आता है कि यार हंस हंस हंस, भाई हंसता क्यों नहीं, थोड़ा सा ट्राई कर हंस, आपको हंसी आएगी, लेकिन आपको हंसी नहीं आती। ऐसी फीलिंग आती है कि यार ये क्या हो रहा है, ये शाहरुख सर क्या कर रहे हैं, बाकी के एक्टर्स क्या कर रहे हैं यार, मतलब ज़बरदस्ती के पंच लाइन, ज़बरदस्ती की हरकतें, आपको रत्ती भर हंसी नहीं आती। जिस तरह से मूवी की स्टोरी शुरू होती है तापसी पन्नू के द्वारा, और जो जो भाई साहब यहाँ पे चीज़ें होती हैं उनके DUNKI वगैरह चीज़ें बाहर देश में जाने के लिए किस तरह से भाई साहब शाहरुख खान उन लोगों की हेल्प करता है, हमारा हार्डी, ये सारे की सारी चीज़ें आपको बस ज़बरदस्ती दिखाने को ऐसा लगता है कि भाई क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, जल्दी ख़त्म हो भाई, कुछ ज़बरदस्त चीज़ें सामने स्क्रीन के ऊपर आओ, बट नहीं आता है। किस तरह से भाई साहब इमोशनल सीन्स डालने की कोशिश की गई फर्स्ट हाफ से पहले, जो आपने इंसिडेंट देखा होगा हमारे विकी कौशल के साथ वाला, तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगता है कि यार ठीक है, मतलब थोड़ा बहुत तो कहीं ना कहीं हिट करने की कोशिश किया है इन लोगों ने, शायद हो सकता है सेकंड हाफ से ज़बरदस्त तरीके से ऊपर जाएं, बट सेकंड हाफ में क्या होता है ना, जो फर्स्ट हाफ में ऐसे ऐसे हो रहा था, सेकंड हाफ में ऐसे हो जाता है, डायरेक्टली ऐसे हो जाता है। और सेकंड हाफ आपको इतना ज़्यादा डिसअपॉइंट करता है, इतना ज़्यादा डिसअपॉइंट करता है कि अगर, अगर आप मतलब सीरियसली अगर आप यहाँ पे राजकुमार हिरानी की मूवी नहीं होती ना, आप उठ के भाग जाएंगे। ये सच्चाई बता रहा हूँ, अपने दिल की सच्चाई बता रहा हूँ, और ये चीज़ मैंने फील किया है। मैं बस ये सोच रहा था कि हो सकता है कि भाई DUNKI वर्सेस सलार में भी हो सकता है भाई DUNKI ज़्यादा ना कमाए, बट कहीं ना कहीं टक्कर देगी। बट अब ऐसा फीलिंग आ रहा है कि यार ये टक्कर देगी, मतलब ये टक्कर देगी भाई, सलार हंसते हंसते भाई बीमार हो जाएगा भाई साहब। यहाँ पे प्रशांत नील पगला जाएगा कि इतनी बड़ी टक्कर दे डाले हमको भाई, यहाँ पे PVR INOX हमको बाइकआउट कर रहे थे, पूरे के पूरे SHOWS हमको दे डाले। इस तरह के भाई साहब कहीं ना कहीं सीन आपको नजर आएगा।
I just hope कि कहीं ना कहीं अगर आपने इस मूवी को देखा है तो आप सदमे में ना गए हों, आप ठीक ठाक हों और कहीं ना कहीं राजकुमार हिरानी के ऊपर आपका बिलीव अभी भी हो, जो कि कहीं थोड़ा बहुत मुश्किल है बट हो, और ये जेन्युइन बात है, इसमें कुछ दोहराए नहीं है। I just hope कि कहीं ना कहीं भाई अब जितनी उम्मीदें हम लोग यहाँ पे प्रभास से बना करके रखें, क्या सलार उतनी पावरफुल होगी, क्या सलार भी वाकई में लोगों को पसंद आएगी, क्योंकि कहीं ना कहीं DUNKI के बाद लोग अब डाउट में चल रहे हैं कि किस पर भरोसा किया जाए, किस पर ना भरोसा किया जाए। भाई let's hope for the best and बाकी आपको जो भी लगता है कमेंट करो, मेरी तरफ से इतना ही। और सीरियसली स्पीकिंग ये उम्मीद से बहुत नीचे वाली फिल्म थी और कहीं ना कहीं डिसअपॉइंट कर गई है। दिल से बताऊं तो कहीं ना कहीं फैंस को डिसअपॉइंट कर गई है, लेकिन मैं वो वीडियो आपको नहीं दिखाऊंगा क्योंकि फैंस नाराज होंगे। Thank you so much for watching, अभी के लिए इतने, बाय बाय और टेक केयर।